सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और प्रेस कीजिए बेल आइकन को, जिससे मेरे चैनल की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मिर्च हमारे खाने को काफ़ी लजीज और स्वादिष्ट बनाती है। आजकल मार्केट में कई तरीके के मिर्च अवेलेबल हैं, red, green, yellow, black, purple और वाइट। ये हमारा वाइट मिर्च का प्लांट है, जिसको हम नर्सरी से लाए हुए थे फ्रेंड। आज हम इसको रिपॉट करेंगे, मतलब कि पॉली बैग से रिमूव करके अपने पॉट में लगाएंगे। तो जानेंगे कि इसको कैसे लगाएं, क्या क्लाइमेट, क्या पॉटिंग मिक्स यूज करें और इसकी केयर। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक नॉर्मल साइज़ का पॉट ले लेंगे, मतलब कि टेन टू एट इंच का, मतलब आठ से दस इंच का कोई भी पॉट ले लेंगे हम, जिसमें ड्रेनेज होल काफ़ी सारे हों। उसके बाद हम अपना पॉटिंग मिक्स रेडी करेंगे फ्रेंड। तो पॉटिंग मिक्स में हम क्या करेंगे, फिफ्टी परसेंट अपनी जो गार्डन की सॉइल है वो ले लेंगे, ट्वेंटी फाइव परसेंट इसमें सैंड ले लेंगे और ट्वेंटी फाइव परसेंट हम इसमें काउ डंग का फर्टिलाइज़र ले लेंगे। सभी को काफ़ी अच्छी तरीके से मिला लेंगे। जो हमारा पॉटिंग मिक्स काफ़ी अच्छी तरीके से मिक्स हो जाना चाहिए। ये हमने अपना जो पॉटिंग मिक्स है वो रेडी रेडी कर लिया है। हम अपना जो पॉट है इसको फिल करेंगे। तो इसमें जो ड्रेनेज होल है फ्रेंड, उनको हम कवर कर देंगे किसी ठिकरी, स्टोन या ब्रिक के टुकड़े की सहायता से। ये हमने ईंट के टुकड़े यूज करे हुए हैं अपने ड्रेनेज होल को कवर करने के लिए। इस तरीके से इसको कवर कर देंगे और अपना जो पॉटिंग मिक्स है इसमें फिल कर देंगे। पॉटिंग मिक्स फ्रेंड इस तरीके से फिल करना है कि इसमें एयर पॉकेट वगैरह ना रह जाए। तो ये हम अपना पॉटिंग मिक्स इसी तरीके से फिल कर देंगे। इसके बाद अपना पॉट में जो हमें अपना प्लांट है वो शिफ्ट करेंगे। तो फ्रेंड, प्लांट जो अपना है वो केयरफुली तरीके से पॉली बैग से रिमूव करना है, रूट वगैरह ना टूटे, जिससे फंगल की प्रॉब्लम हो सकती है या आपका प्लांट शॉक में आ सकता है, जिसके कारण इसकी ग्रोथ रुक सकती है। तो हम केयरफुली तरीके से इसको रिमूव कर देंगे पॉली बैग को। और ये हमारा रूट बॉल देखिए फ्रेंड, काफ़ी अच्छी तरीके से निकल आया है। तो अब हम इसको अपने पॉट में शिफ्ट कर देंगे, इसमें कोई भी हमको छेड़छाड़ नहीं करनी है। लगाने से पहले फ्रेंड, इसमें जो ये हरे कलर की जो काई लगी हुई है इसको हम हटा देंगे, जिससे ये हमारे जो पूरे प्लांट की जो सॉइल है उसको डैमेज मतलब नुकसान देती है और हम हमारा जो प्लांट है वो फंगस के कारण ख़राब हो सकता है। इस तरीके से हम अपना पॉटिंग मिक्स फ्रेंड भर देंगे इसमें और इसके बाद इसको हम वाटरिंग करेंगे। उसके बाद फ्रेंड इसको हम चार से पाँच दिन के लिए शेड में रख देंगे। उस चार से पाँच दिन शेड में रखने के बाद इसको फिर हम सनलाइट में ले आएंगे। और फ्रेंड, मिर्च के प्लांट को वाट पानी की बहुत मतलब ज़्यादा आवश्यकता नहीं होती है। हफ्ते में एक बार इसको पानी देंगे तभी पर्याप्त है, जब इसकी सॉइल आपको ड्राई लगे। जब इसमें फ्लावरिंग आ रही हो तो फ्रेंड इसमें वाटरिंग कम कर दें। अगर आप वाटरिंग करेंगे तो इसकी ग्रोथ होगी और फ्लावरिंग नहीं होगी। तो ओके फ्रेंड, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें।